इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं ruchi soya stock के बारे में और इस चीज को नहीं भूले कि ये स्टॉक अपने कंपैरेटिवली के, के पेयर्स में देखेंगे, पेयर्स के कंपैरेटिवली में अभी भी अंडर वैल्यूड है। ओवरऑल इस स्टॉक में देखेंगे तो आज दो परसेंट का गिरावट दिखा है। इसका सिंपल कारण है कि ओवरऑल मार्केट के अंदर सेलिंग प्रेशर आते हुए दिख रहा है, लेकिन एफएमसीजी का व्यू अगले तीन महीने के लिए व्यू बुलिश है और रुचि सोया श्योरली आपको परफॉर्म करते हुए दिखेगा। जब तक ये स्टॉक 20 डे मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट करती है तब तक इस स्टॉक में व्यू बुलिश है और नाइन हंड्रेड के स्टॉप लॉस को लगा करके इस स्टॉक में फ्रेश पोजीशन लिया जा सकता है। पहला टारगेट ग्यारह सौ पचास और सेकेंड टारगेट पंद्रह सौ। पंद्रह सौ का टारगेट विद इन सिक्स मंथ और ग्यारह सौ पचास का टारगेट विद इन वन मंथ, यानी अगले बीस अप्रैल मई तक ये स्टॉक आपको ग्यारह सौ पचास तक का टारगेट दिखा सकता है। इस स्टॉक के आप अगर प्रीवियस मूवमेंट को देखे हैं तो आपको पता होगा कि एक ही दिन में ये स्टॉक सत्तर अस्सी रुपए तक का भी मूव यानी आठ दस परसेंट तक का भी मूव देने का दमखम रखता है। तो इस समय इस स्टॉक का जो एक माइनर रेजिस्टेंस है वो लगभग नौ सौ अस्सी नौ सौ नब्बे के आसपास का है। इस स्टॉक में अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो पोजीशन बनाए रखे, नहीं है तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकता है और ये स्टॉक डेट फ्री स्टॉक है तो श्योरली रिकमेंडेशन स्ट्रांगली बाइंग की रहने वाली है।